हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे वो कैंडल वैक्स रीडिंग होगी और ये बहुत ही अच्छी लगती है आपको, ठीक है। और <laughs> मैंने आज टॉपिक लिया है आपका फेवरेट, वो आपको लेकर क्या सोचते हैं, ठीक है। वो क्या सोचते हैं, मतलब उनकी ओवरऑल एनर्जीज देखेंगे, करंट फीलिंग्स देखेंगे, क्या सोच रहे हैं आपको लेकर, वो क्या सोचते हैं, ये मैं चेक करने वाली हूँ, ठीक है। तो रीडिंग में जाने से पहले एक छोटी सी जानकारी है, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उसमें जाके मुझे मैसेज कीजिए, सारी जानकारी मिल जाएगी। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, ठीक है। आपके क्वेश्चंस का आंसर तो मिलेगा ही, बल्कि आपका नियरेस्ट फ्यूचर भी मिलेगा, ठीक है। और एक बार बुकिंग करवा लीजिए, उसके बाद एक दो दिन लगते हैं, जैसे टाइम पीरियड में बताऊंगी, ठीक है। विदेश से भी है तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे मैं रीडिंग करती हूँ, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए रीडिंग में चलते हैं हम आज, ठीक है। मेरी मंथली रीडिंग्स जो है अपलोड हो रही है, आप उसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। साल भर की रीडिंग्स अपलोड हो चुकी हैं, वो भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे चैनल पे बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी, तो एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कीजिए। ऑल राइट, मन शांत कर लीजिए। सबसे पहले वो आपको लेकर क्या सोच रहे हैं या सोचते हैं, ठीक है, दोनों बातें हो सकती हैं। हमेशा से क्या सोचते हैं और अभी क्या सोच रहे हैं, ये सारी बातें आ जाएगी। इसके अलावा जो भी मुझे दिखाई देगा मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। अपने गुरुदेव इष्ट देव को याद कीजिए और अपने पार्टनर का नाम दोहराइए। ऑल राइट गाइज, मैं स्टार्ट करती हूँ। वो आपको लेकर क्या सोचते हैं या सोच रहे हैं, दोनों बातें आ जाएगी। चलिए गाइज, मन शांत होना ज़रूरी है। सबसे पहले स्टार साइन की बात करते हैं। एरीज, एरीज कोई हो सकता है, टॉरस, एक्वेरियस कोई हो सकता है, जेमिनी, सैजिटेरियस, एक्वेरियस दोबारा, पाइसिस और जेमिनी मुझे स्ट्रांगली लग रहा है कोई, ठीक है। लियो भी हो सकता है कोई, सैजिटेरियस मैंने ऑलरेडी बोला, ठीक है। तो ये स्टार साइन आज मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कुछ भी स्टार साइन हो आपकी रीडिंग मैच हो सकती है आपसे फिर भी, ठीक है। तो क्या है, क्या सोचते हैं आपको लेकर? तो सबसे पहले देखिए, मैं यहाँ पे ये बताना चाहती हूँ कि इस इंसान की एनर्जी आपसे एक नई शुरुआत करना है, ठीक है। ये तो हम आ, आपने भी देख लिया होगा कि जब से आप मिले हो डेफिनेटली कुछ उड़े उड़े से रहते हैं <laughs> मतलब ये ख्वाबों में ज़्यादा रहते हैं, ज़मीन पे कम रहते हैं, ये उड़ते रहते हैं आसमान में। ऐसा नहीं है गाइस, ये वाकई में इनका दिमाग जो है हवा में रहता है, ठीक है। जब से आप में मिले हैं ये कुछ उड़े उड़े से रहते हैं, यस यही कहना पड़ेगा मुझे। ये अपने आप को कंट्रोल करते हैं, रेस्ट्रिक्ट करते हैं और जैसे कोई बहुत ही फ्लर्ट एनर्जी में रहते हैं, मतलब खुश मिजाज, फ्लर्ट करने वाले, इस तरह की एनर्जी में रहते हैं। और ये यूँ इसलिए है क्योंकि ये आपसे बहुत बहुत ही मतलब पैशनेट होके मिले हैं, मतलब आप इनके लिए एक न्यू लव के रूप में आए हो जो कि कभी पुराना नहीं हो सकता, ठीक है। यहाँ पे मैं ये भी देख पा रही हूँ कि इसके अलावा आपके लिए तो ये है ही ये चीज़ें, लेकिन इसके अलावा और भी इनके पास ऑप्शन है जिनको ये देखते रहते हैं, ठीक है। यानी कि मीना, सुनीता <laughs> इनकी जो गर्लफ्रेंड्स हैं उनको भी ये देखते हैं, ठीक है? उनसे बात करते हैं, लेकिन ये क्लोज़ अटैचमेंट आपसे ही है और ये यही सोचते हैं कि आप में ऐसा क्या है जो कि ये आपकी ओर खींचे चले जाते हैं और आपकी ओर अट्रैक्शन ज़्यादा रहता है, ठीक है? ये एक्चुअली आज बहुत ही फ्लर्टी इंसान की एनर्जी आ रही है, ये कौन है मुझे नहीं पता, लेकिन आपको ज़रूर पता होगा आप किसके बारे में पूछ रहे हैं। तो ये जो इंसान है आपसे डेफिनेटली एक रिलेशनशिप में है, फ्रेंडशिप में है, जो कि काफ़ी डीप है। मुझे ऐसा लगता है कि इंसान आपको लेकर क्या सोचता है तो ऐसा सोचता है कि जैसे कोई आप इनके पास्ट लाइफ के मतलब जैसे कैसे हस्बैंड और वाइफ जैसा रिश्ता होता है ना, उस तरह का आप पास्ट लाइफ में इनके कुछ ना कुछ थे। ये बहुत मतलब जैसे कहते हैं ना, तो बिल्कुल कॉन्फिडेंस से बोलते हो कि यार तुम मेरे ये हो, <laughs> यार तुम मेरी ये हो। <laughs> इस तरह से मतलब छाती ठोक के कोई बोलता है उस तरह से। <laughs> मैं यहाँ पे ये कहूँगी गाइस, क्योंकि यहाँ पे एक बोल्ड इंसान की एनर्जी लग रही है। शायद ये बोल्ड नहीं होंगे, लेकिन दिखाते बिल्कुल ऐसा ही है कि मैं बहुत बोल्ड और बहुत फ्रैंक इंसान हूँ। और डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपनी रानी, क्वीन या जान जो भी कहते होंगे, ये ऐसी तरह कहते होंगे, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा फ्लर्ट एनर्जी का मुझे यहाँ पे आ रहा है। लेकिन ये इंसान क्या है, ये बहुत ज़्यादा धार्मिक और या बहुत ज़्यादा नियम कायदों कानून को मानने वाला है और ये डेफिनेटली सोसाइटी के नियम जो कायदे बनाने हुए हैं उसमें उसमें विश्वास करने वाला है। यानी कि जो हमारी सोसाइटी ने नियम बनाए हैं उनको मतलब टालने वालों में से नहीं है, ये उस पर बिलीव करता है, ठीक है। ये कस्टम्स वगैरह जो रीति रिवाज होते हैं उनको मानने वाला इंसान है और धार्मिक प्रवृत्ति का इंसान है। शो कुछ और करता है, अंदर से कुछ और है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा इनकी एनर्जी फ्लर्टी लगती है। ये एक अवसर की तलाश करते रहते हैं कि किसी से भी बात कर लें, मतलब इनका कॉन्फिडेंस लेवल इतना ऊंचा होता है कि किसी से भी कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये मतलब इनके एक पर्सनैलिटी होती है ना कि जिससे हमेशा कोई अट्रैक्शन में आ जाता है, उस तरह की पर्सनैलिटी है। लेकिन ये खुद भी मतलब कि मैं किसी से कम नहीं, मैं हीरो से कम नहीं, इस तरह की पर्सनैलिटी बताते हैं। और डेफिनेटली ये हमेशा हवा में रहते हैं। <laughs> एक्चुअली ये <laughs> मतलब एक क्या है, फ्रीडम पसंद इंसान है जो जिस पे कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता, चाहे वो आप हैं चाहे कोई और है, थर्ड पर्सन है, इनकी मैरिड लाइफ है, I don't know, कोई भी इन पे कंट्रोल नहीं कर सकता। ये अपने मर्जी के मालिक हैं और ये मतलब जैसे कहते हैं ना राजा है किस्म के इंसान। <laughs> I don't know किसको बोलते हो आप राजा, मुझे बता सकते हो। लेकिन यहाँ पे ये आपसे बैलेंस क्रिएट करके रहना चाहते हैं, आपके लिए मेजरली यही सोचते हैं कि आप इनकी क्वीन हो और आप ये किंग हैं, ठीक है, या फिर आप किंग हो ये क्वीन है, इसी तरह की वाइब्स इनको आती है। और ये एक्चुअली आपके लिए मतलब बहुत कुछ मतलब हिम्मत और ताकत भी रखते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ दिखाते हैं, बल्कि इनमें हिम्मत और ताकत भी है। कई बार ये कहते भी होंगे चलो ऐसा कर लेते हैं, लेकिन मैं क्या है कि मेरे व्यूअर्स को बहुत समझदार मानती हूँ और ये डेफिनेटली थोड़ा सा इनसे दूरी बना के चलते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा आपसे एक फ्लर्ट एनर्जी में आए थे आपके पास, लेकिन अब क्या है कि ये आपको बहुत ही ज़्यादा औरों से कहीं अलग मानते हैं और डेफिनेटली अभी भी इनके दिमाग में आपके लिए कन्फ्यूजन है, लेकिन आपके लिए क्या सोचते हैं, आपके लिए जस्टिस सोचते हैं, ठीक है, यानी कि न्याय की बात करना चाहते हैं, कभी भी आपको धोखा नहीं देंगे, इनके मन में ये है, चाहे खुद कितने ही धोखे खा चुके हों लेकिन आपको धोखा नहीं देंगे, इनकी तरफ से नहीं मिलेगा। ये मुझे <laughs> इस इंसान की एनर्जी लग रही है, पता नहीं किस इंसान की है, बट जिस तरह से मुझे दिखाई दे रहा है मैं वो बता रही हूँ। यहाँ पे आपसे आपसे कम्युनिकेशन करके एक तरह की एनर्जी बढ़ जाती है इनमें, ठीक है? यानी कि ऊपर तक ये अगर भूखे प्यासे भी हो तो भी ये गले तक इनका तर हो जाता है और डेफिनेटली इनका <laughs> ये एक्टिव हो जाते हैं अगेन। और मुझे ऐसा लगता है कि ये आपसे एक नई शुरुआत करने की इनकी मेन एनर्जी है, ठीक है? ये हमेशा लाइफ में कई बार नई शुरुआत कर चुके हैं, मुझे ऐसा लग रहा है, लेकिन हाँ ये नई शुरुआत आपसे मतलब क्या है, सीरियस है आपके रिलेशन पे। ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी, अगर आप नाराज़ भी हो जाएंगे तो ये बुरा नहीं मानेंगे, क्योंकि आपका इनसे दूर होना इनको नहीं है, नहीं चाहिए ऐसा कुछ, ठीक है? तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये क्या सोचते हैं इन दिनों आपके लिए, इन दिनों आपको जस्टिस देना चाहते हैं, कुछ बड़ा काम करना चाहते हैं, आपको प्रूव करके दिखाना चाहते हैं कुछ, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और ये किसी चीज़ का इंतज़ार भी कर रहे हैं। मुझे लगता है कि आपका या तो रिसेंटली कम्युनिकेशन बंद है या फिर कम हो रहा है, तो डेफिनेटली आपके कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हैं। और ये भी लग रहा है कि कोई सच्ची सच्ची बात आपको बोलना चाहते हैं कि ये आपको मिस कर रहे हैं, ठीक है? <clears throat> क्योंकि ये जो इंसान है आपसे, जैसे कि मैंने कहा, आपके फ़ोन कॉल आने से ही बहुत एनर्जेटिक हो जाता है, तो आप इनके पास होगे तो क्या होगा, ठीक है? <laughs> हवा में उड़े <laughs> गाइस वाकई में। एक्चुअली ये जो इंसान है अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर बहुत ज़्यादा सोचते हैं, क्योंकि इनको वैसा इंसान नहीं मिला जो कि ये चाहते थे, ठीक है? <clears throat> और ये कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी सिचुएशन के कारण ये बहुत ज़्यादा स्टक भी महसूस करते हैं। लेकिन एक बात मुझे बहुत इंपॉर्टेंटली दिखाई दे रही है कि आपको कभी भी हर्ट नहीं करेंगे, कभी भी धोखा नहीं देंगे। ये इनकी मन की, मतलब जैसे कहते हैं ना, किसी ने बना लिया है, ये और ज़्यादा फ्लर्ट अब नहीं करेंगे किसी से भी, क्योंकि आपके प्रति बिल्कुल सीरियस है और आपके बारे में जानते हैं कि आप बहुत ही इमोशनली इनसे अटैच हो, ये बात इनको मालूम है। और डेफिनेटली आपसे रिकनसाइल होने के लिए जितना भी करना पड़े ये करेंगे, ठीक है? मुझे ऐसा लगता है बहुत प्रैक्टिकली सोच के साथ चलते हैं, क्योंकि इनको ये लगता है कि आपको भी प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है, कहीं आप इनकी वजह से गलत ना समझो, कहीं वहाँ आपके ऊपर कोई ब्लेम ना करें इनकी वजह से, ठीक है? क्योंकि इनकी एनर्जीज तो फ्लर्ट है, ठीक है, फ्लर्टी है, लोग इनके बारे में शायद ऐसा ही सोचते होंगे, लेकिन ये खुद जो है अंदर से आपके लिए सीरियस है। <clears throat> मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान ने चला करके आपसे मतलब जैसे कहते हैं ना कि इंट्रोडक्शन बढ़ाया है अपना, ठीक है, अपने बारे में बहुत कुछ बताया है। आप शायद इनकी असलियत जानते हो, लेकिन आप फिर भी कुछ नहीं बोलते हो। कहीं ना कहीं ये इंसान सच्चा इंसान है, मतलब क्या कहते हैं ना कि इसके दिल, इनके दिल में काला नहीं है, ये आप अच्छे से जानते हो। ये चाहे फेंकोलॉजिस्ट हो सकते हैं <laughs> आई गाइस मैं यही बोलूँगी और क्या, शायद फेंकते बहुत हैं, लेकिन आप इनकी बात को समझ के इनको समझाते हो ये बातें। मुझे ऐसा लगता है कि कई बातें आपने इनको सिखाई भी है। मुझे ऐसा लगता है कुछ बातें इनको डराती भी है आपके रिलेशनशिप में, और ये कहीं ना कहीं ऐसा सोचते हैं कि आप इनकी लाइफ में आते तो शायद बहुत कुछ एनवायरनमेंट चेंज होता है, या शायद ये इनके फ्लर्ट एनर्जी जो लोग समझते हैं वो शायद चेंज होती है, ठीक है। आप इनको बदलना चाहते हो और डेफिनेटली ये आपके लिए बदल भी रहे हैं, ठीक है। आपकी बहुत सी बातों को ये बहुत ज़्यादा सीरियस लेते हैं और डेफिनेटली आपके लिए यही सोचते हैं कि आप इनके लिए एक ऐस, ऐसा इंसान हो जीवन में जिसको ये आप खोना नहीं चाहते, ठीक है। ये मुझे यहाँ पे इनकी एनर्जी लग रही है। टोटली ये इंसान जो है आपके ऊपर क्या कहते हैं उसको, दिल जान निछावर है, ठीक है। <laughs> आपने वो सॉन्ग सुना होगा, मुझे बहुत पसंद है, शायद आपको भी पसंद होगा। ओ मेरी जान, ओ मेरी जान, अब नहीं रहना बिना। ये कौन सी पिक्चर I don't know, लेकिन हाँ इसमें सनी देओल और डिम्पल है और मुझे दोनों ही बहुत पसंद है। <laughs> तो गाइज़ यहाँ पे रीडिंग में ऐसा ही आ रहा है कि ये कुछ ऐसे ही है कि चाहे जो भी सिचुएशन हो, ये आपको भूले नहीं भुलाते हैं और आपसे बहुत ही मतलब अच्छी एनर्जी, कोई आपको फ्लर्ट नहीं कर रहा एक्चुअली, ठीक है। ये औरों से फ्लर्ट कर सकते हैं लेकिन आपसे कभी भी झूठ या झूठ नहीं बोल सकते और आपको कभी धोखा नहीं दे सकते। ये मुझे वाइब्स आ रही हैं। तो ये था इनका, इनकी एनर्जी और इनका ये। तो लास्ट में तीन चीज़ें बताऊँगी जो कि इनका नेक्स्ट एक्शन होगा, ठीक है। <clears throat> वेट ए सेकेंड। तो इनका नेक्स्ट एक्शन मुझे ये दिखाई दे रहा है कि कोई सच्ची बात आपको बोलने वाले हैं, मन की बात, क्योंकि ये अभी तक शायद फ्लर्टी बातें करते हैं आपसे, ठीक है, और रोमांटिक बातें करते हैं, लेकिन अब ये बहुत ही कुछ सच बोलने वाले हैं। इनका नेक्स्ट एक्शन कुछ वीक्स में, एक दो वीक्स में यही होने वाला है कि कुछ सच्ची सच्ची बातें आपको बोलेंगे, ठीक है। ये आपसे कितना मतलब अटैच है, ये भी बातें मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। आपका एक डीप कम्युनिकेशन हो सकता है इनसे और आपकी एक मीटिंग भी हो सकती है। ये मीटिंग शायद हो सकता है कि एक किसी, मुझे ऐसा लिख रहा है कि कोई ऐसा शादी का माहौल, सेलिब्रेशन या कोई बर्थडे पार्टी, इस तरह की कोई मीटिंग आपकी हो सकती है। तो ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आज तक के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट रीडिंग में हम <laughs> मैसेजेस पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। तो आप मेरा वेट कीजिएगा, मंथली रीडिंग्स चेक कर लीजिएगा। अभी तक के लिए बस इतना ही। ओके गाइस, तो आज की रीडिंग में ओहो <laughs> ये भी डिप हो चुके हैं। ऑल राइट, कोई बात नहीं है। चलिए गाइस, मैं नेक्स्ट रीडिंग भी ज़रूर मिलती हूँ, तो आपको मेरा वेट करना है। Thank you so much, bye bye.